25 जून 1975 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने देश में आपातकाल की घोषणा कर दी थी। करीब 21 महीने तक देश में आपातकाल लगा रहा। इस दौरान कई नेताओं की गिरफ्तारी हुई, वहीं प्रेस की स्वतंत्रता भी छीन ली गई थी। इसके बाद इस इमरजेंसी को एक काले अध्याय के रूप में याद किया जाता है। बीजेपी आज इसे काला दिवस के रूप में मान रही है। उपायुक्त कार्यालय शिमला के बाहर इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। भाजपा नेता गणेश दत्त ने कहा कि 25 जून भारतीय लोकतंत्र का काला दिवस माना जाता है। उन्होंने कहा कि 1975 में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा आपातकाल लगाया गया था और लोकतंत्र की आवाज को कांग्रेस पार्टी ने कुचल दिया था। हमारे कई कार्यकर्ताओं को मीसा के तहत जेल में डाल दिया गया, मीडिया को सेंसर कर दिया गया और हमारे नागरिकों के लोकतांत्रिक अधिकार को छीन लिया गया था। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि आपातकाल 21 महीने तक चला। आज की पीढ़ी को इस काले इतिहास को जानना आवश्यक है।
1975 में तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी ने इस देश में अपनी कुर्सी बचाने के लिए और कुर्सी में डटे रहने के लिए लोकतंत्र की हत्या करके लो, इस देश में आपातकाल की घोषणा कर दी। उस समय सभी जो हमारे राजनेता थे और पत्रकार थे, यहाँ तक कि जो प्रेस में सेंसरशिप लगा दी और नेताओं को जेल में बंद करके इस जेल को बंदी घर में बदल दिया और उसी को याद कराने के लिए, क्योंकि नई पीढ़ी को शायद आपातकाल का अनुभव नहीं होता है, तो हर साल हम इसको काला दिवस के रूप में मनाते हैं। और आज भी इस 25 जून को काले दिवस के रूप में हम इस दिवस को मना रहे हैं और इसके माध्यम से पार्टी के सभी कार्यकर्ता ये प्रण लेते हैं कि इस देश के खिलाफ जो लोकतंत्र की हत्या करने के लिए जो आगे आएंगे उनको कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये लोकतांत्रिक देश है, यहाँ पर मौलिक अधिकार हैं।
शिमला से संवाददाता योगराज शर्मा की रिपोर्ट।